Welcome to Rajasthan GK training. दोस्तों स्वागत है आपका टॉपिक वाइज राजस्थान सामान्य ज्ञान की वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम राजस्थान की जलवायु से संबंधित टॉप 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे। दोस्तों यह सभी प्रश्न पिछली प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, अतः इन प्रश्नों का उद्देश्य आपकी तैयारी में धार देना है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अपने पास पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी समवर्षा रेखा, निम्नलिखित में से कौन सी समवर्षा रेखा राजस्थान को जलवायु की दृष्टि से दो भागों में बांटती है? कौन सी समवर्षा रेखा है? दोस्तों आप सभी को पता होगा वो कौन सी है, वो है दोस्तों 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा राजस्थान को जलवायु की दृष्टि से दो भागों में बांटती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान की कौन सी, कौन सा क्षेत्र बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों ही मानसून से अधिक लाभ प्राप्त करता है या अधिक वर्षा प्राप्त करता है? राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों ही मानसून से अधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर तो आप सभी को पता होगा, वो है दोस्तों दक्षिण पश्चिम क्षेत्र। कौन सा? दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र यह लाभ प्रदान, यह लाभ प्राप्त करता है। चलिए दोस्तों आपके सामने अगला प्रश्न है कि प्राकृतिक वनस्पति के विवरण को प्रभावित करने वाला सबसे सशक्त कारक निम्नलिखित में से कौन सा है? प्राकृतिक वनस्पति के विवरण को प्रभावित करने वाला सबसे सशक्त कारक इनमें से कौन सा है? दोस्तों हम पढ़ रहे हैं राजस्थान की जलवायु, और राजस्थान की जलवायु से ऐसे प्रश्न कई बार पूछे जा चुके हैं दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? राजस्थान की जलवायु ही इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उप आर्द्र जलवायु प्रदेश में अंतर्गत नहीं आता है? इनमें से कौन सा जिला उप आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत नहीं आता? दोस्तों तीन तो आते हैं लेकिन एक नहीं आता। फटाफट से बता दीजिए दोस्तों कौन सा नहीं आता। दोस्तों हमें पता है कि टोंक इसमें आता है और भीलवाड़ा आता है, कोटा आता है, लेकिन ये जोधपुर है, जोधपुर उप आर्द्र जलवायु में नहीं आता, शुष्क जलवायु प्रदेश में आता है जोधपुर दोस्तों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। अगला प्रश्न है कि राज्यों में तालाबों द्वारा सबसे अधिक सिंचाई किस जिले में होती है? सबको पता है दोस्तों कि तालाबों द्वारा सिंचाई तो अपने भीलवाड़ा जिले में होती है सबसे ज्यादा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं कि राजस्थान का तापमान, राजस्थान का तापमान शीतकाल में कितना होता है? यानी कि सर्दियों में राजस्थान का जो तापमान है वो कितना होता है, कितना डिग्री के बीच में होता है सर्दियों में तापमान? तो हमें पता है दोस्तों, ज़्यादातर आप सभी लोग गाँव से हैं, गाँव से बिलोंग करते हैं, मुझे पता है। आप सबको पता भी होगा कि जो राजस्थान का जो शीतकाल में जो तापमान होता है, औसत तापमान वो होता है 12 से 17 डिग्री सेल्सियस होता है। इसके बीच में ही ये सर्दियों का तापमान होता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि पूर्वी दिशा में राजस्थान से चलने वाली हवाओं को क्या कहा जाता है? दोस्तों पूर्व से चल रही है, इधर से चल रही है तो इसको क्या कहेंगे? तो पूर्व से चल रही तो इसको हम तुक्के से भी लगा सकते हैं। देखिए पश्चिमी विबोक्सों से तो होगी नहीं, ठीक है, इससे तो होगी नहीं, ये पछुआ भी नहीं होगी और लू भी नहीं होगी दोस्तों। ये पूर्वी दिशा से बात आई तो पूर्वाई आ जाएगा, सही आंसर इसका पूर्वाई आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार झुंझुनू जिले की जलवायु किस कोटि में रखी जा सकती है? तो कोपेन के अनुसार आप सबको पता होगा कि कोपेन कोपेन ने हमारी जलवायु का वर्गीकरण किया था, उसके अनुसार झुंझुनू जिले, झुंझुनू जिला कौन से जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है? आप सबको पता होना चाहिए दोस्तों, इसके बारे में पता होना चाहिए। ए डब्ल्यू तो आएगा नहीं इसमें, ठीक है दोस्तों, और बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू भी नहीं आएगा और सी डब्ल्यू जी भी नहीं आएगा। बचा कौन सा? तो बी एस एच डब्ल्यू के अंतर्गत अपने झुंझुनू, सीकर और ये आसपास के जितने भी क्षेत्र हैं वो अपने बी एस एच डब्ल्यू के अंतर्गत आ जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि राजस्थान के किस जिले में तापांतर सर्वाधिक होता है? तापांतर मतलब कि ताप में अंतर सर्वाधिक किस जिले में होता, किस किस क्षेत्र में होता है तापांतर? तो हमें पता है दोस्तों कि सर्वाधिक तापांतर होता है वो अपने पश्चिमी जिले में, वो सॉरी पश्चिमी क्षेत्र में होता है, जहाँ पे अपने जैसलमेर, जैसलमेर जिला है उसमें ज़्यादातर होता है। अगर आपसे जिला पूछ ले तो जैसलमेर, और अगर आपसे पूछ ले क्षेत्र तो पश्चिमी क्षेत्र में सर्वाधिक तापांतर दिखाई देता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि खालिस्तान से आने वाली हवाएं हवाएं शुष्क और गर्म होती हैं जो राजस्थान के वातावरण को अधिक गर्म कर देती है, वो किस क्षेत्र से आती है दोस्तों? तो हम सबको पता है दोस्तों कि किस क्षेत्र से आएंगी गर्म हवाएं। गर्म हवाएं पश्चिमी क्षेत्र से आएंगी, जहां से अपने रेगिस्तान का विस्तार फैला हुआ है और वहां से अपने गर्म हवा उठकर आएंगी और वो राजस्थान के वातावरण को गर्म कर देती है। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में मावठ होती है या राजस्थान या राज्य में मावठ होती है, कहाँ से होती है? कहाँ से होती है दोस्तों मावठ? क्या अरब सागरीय मानसून से होती? नहीं दोस्तों नहीं होती। बंगाल खाड़ी से नहीं होती, हिंद महासागर से नहीं होती, बचा कौन सा? भूमध्य सागरीय मानसून से अपने राजस्थान में मावठ होती है, जो रबी की जो रबी की फसल है उसको अच्छा कि मतलब उसको लाभ प्रदान करती है, इसलिए इसको गोल्डन ड्रॉप भी कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि B W H W, B W H W प्रदेश में कौन से जिले आते हैं दोस्तों? बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू प्रदेश में कौन से जिले आते हैं? आप सबको पता होगा दोस्तों कि यह जिला, यह जो है ये पश्चिमी साइड का जो वर्गीकरण है कोपेन का, कोपेन ने वर्गीकरण किया था जो इधर की साइड का है ये, तो यानी कि पश्चिम में जितने भी जिले आ जाते हैं वो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में आ जाते हैं, जैसे जैसलमेर, बीकानेर और हनुमानगढ़ इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। कोपेन का वर्गीकरण कोई सी भी एग्जाम हो उसमें से एक या दो प्रश्न तो हमेशा पूछता है दोस्तों। तो आप कोपेन, थॉर्नवेट और जो ट्रिवार था उसके जो सभी हैं जो उन, उन उन्होंने जो अच्छे से इनका वर्गीकरण किया है उनको अच्छे से आप पढ़ लेना दोस्तों, इनसे हर बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता आ रहा है। अगला प्रश्न दोस्तों, कोपेन के अनुसार राजस्थान के जलवायु प्रदेश हैं, राजस्थान के जलवायु प्रदेश कौन कौन से हैं? तो दोस्तों कोपेन के अनुसार तो ये सभी हैं, ये सभी हैं, ए डब्ल्यू भी है, बी एस एच डब्ल्यू भी है, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू भी है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि सूर्य के उत्तरायण होने पर क्या होता है? सूर्य के सूर्य जब उत्तरायण में होता है तो क्या होता है? सबको पता है दोस्तों क्या होगा कि तापमान में वृद्धि होगी और वायुदाब में कमी होगी, यानी कि एक और दो सही आंसर इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, राज्य में वर्षा की मात्रा घटती है, राज्य में या या कहे तो राजस्थान में जो वर्षा की मात्रा हम किधर से किधर जाएं तब घटेगी, बताओ दोस्तों किधर से किधर जाने पर राज्य में वर्षा की मात्रा घटेगी दोस्तों?
दक्षिण से अगर हम पूर्व की ओर जाएंगे, दक्षिण पूर्व से, दक्षिण पूर्व से, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर, दक्षिण पूर्व से अगर हम इस तरह जाएंगे तो हमारे जो वर्षा की जो मात्रा है वो दोस्तों घटेगी दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि यदि अरावली पर्वत श्रृंखला की स्थिति दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व न होकर दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व होती तो राजस्थान पर इसका क्या प्रभाव पड़ता? क्या प्रभाव पड़ता दोस्तों? बिल्कुल सही आंसर है, आंसर फटाफट से कमेंट करो दोस्तों कि इसका क्या प्रभाव पड़ता अगर अरावली पर्वत श्रृंखला की स्थिति दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व न होकर दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व होती तो राजस्थान पर इसका क्या प्रभाव क्या प्रभाव पड़ता? तो इसका सही आंसर आ जाता दोस्तों कि अधिकांश भागों में क्या पड़ती, भारी वर्षा होती और बाढ़ आने की अधिक अधिक संभावना होती। जो आज हम राजस्थान को देख रहे हैं वो राजस्थान हम ना देख पाते, अलग ही माहौल होता। अगला प्रश्न है दोस्तों कि राजस्थान की वह कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो उसे उत्तर पश्चिम एवं दक्षिण पूर्व भाग में विभक्त करती है? कौन सी पर्वत श्रृंखला है दोस्तों वो जो राजस्थान की वह कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो उसे उत्तर पश्चिम एवं दक्षिण पूर्व भाग से विभक्त करती है? कौन सी है दोस्तों? अरावली पर्वत श्रृंखला दोस्तों। कौन सी है? अरावली पर्वत श्रृंखला ही है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि मानसून शब्द किस भाषा से लिया गया शब्द है? दोस्तों सबको पता होना चाहिए कि मानसून, हम जलवायु की बात करें, जलवायु में 100% मानसून शब्द का प्रयोग पूछा जाता है, तो आप सबको पता होगा कि मानसून जो शब्द है वो अपने अरबी भाषा से लिया हुआ शब्द है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। राज, राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील। दोस्तों ये झील वाला एक दो प्रश्न इसमें ऐड किए हुए हैं जो कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो घबराइएगा नहीं, सारे प्रश्न जलवायु से संबंधित है, लेकिन एक दो प्रश्न आ गए उसका हम हमें उत्तर देते हुए चलना है दोस्तों। तो राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील जयसमंद झील है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, नक्की झील कहाँ पर स्थित है? नक्की झील अपने माउंट आबू सिरोही में स्थित है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में बहुधा सूखा एवं अकाल पड़ने का आधारभूत कारण क्या है दोस्तों? राजस्थान में बहुधा यानी कि बहुत ज़्यादा सूखा और अकाल पड़ने का जो आधारभूत कारण है वो दोस्तों वो है अनियमित, अपर्याप्त एवं अनिश्चित वर्षा। कि, कि मतलब कि अनियमित, कि मतलब कि अनियमित रूप से वर्षा आ जाती है, अपर्याप्त हो जाती है, जो हमें पर्याप्त नहीं है वो यहाँ पे बारिश होती है, और अनिश्चित मतलब कि कभी आ गई कभी नहीं है, दो तीन साल में आ गई, दो तीन साल बाद फिर गायब हो गई। इस प्रकार की वर्षा से ही हमारे सूखा एवं अकाल पड़ने के आधारभूत कारण है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि पश्चिमी राजस्थान में वर्षा किन मानसून से होती है? हमें पश्चिमी राजस्थान की बात कर रहे हैं, इधर वाले राजस्थान की हम बात कर रहे हैं। तो दोस्तों ये पूछ रहा है कि पश्चिमी राजस्थान में वर्षा किन मानसूनों से होती है ज़्यादातर? तो दोस्तों किन मानसूनों से होती है? भूमध्य सागर से उठने वाले चक्रवात? नहीं दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं होगा। बंगाली खाड़ी से आने वाले मानसून? नहीं दोस्तों, ये पश्चिमी मरुस्थल की बात हो रही है, तो पश्चिम में हिंद महासागर भी नहीं आएगा। सही आंसर अरब सागर से आने वाले मानसूनों से अपने पश्चिम राजस्थान में वर्षा होती है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से सिंचाई परियोजनाओं को सम्मिलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो दोस्तों हमें पता है कि सोम अम्बा कमला हमें डूंगरपुर जिले से संबंधित है। सोम अम्बा कमला डूंगरपुर जिले से संबंधित है। चलो एक प्रश्न तो अपने आता है दोस्तों।
और पूछ ले जाखम बांध, जाखम बांध सबको पता है प्रतापगढ़ में है, जाखम बांध प्रतापगढ़ में है। तो मोरेल बांध कहाँ पे होगा दोस्तों? मोरेल बांध अपने जालोर में होगा और बांकली बांध सवाई माधोपुर में होगा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? सही आंसर आप देख लीजिएगा, यही आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान के, राजस्थान में थॉर्नवेट जलवायु प्रदेश ई ए डी में कौन सा क्षेत्र नहीं आता? नहीं पूछ रहा है दोस्तों कौन सा क्षेत्र नहीं आता, ई ए डी में कौन सा क्षेत्र नहीं आता। थॉर्नवेट ने जलवायु प्रदेशों को चार भागों में बांटा था, उनमें से ई ए डी में इनमें से कौन सा क्षेत्र नहीं आता दोस्तों। हम इसका जवाब दोस्तों हम आसानी से दे सकते हैं इसका जवाब। देखिए दोस्तों, बाड़मेर, बाड़मेर, जैसलमेर और जोधपुर ये एक जैसे क्षेत्र में आते हैं, ये पश्चिमी क्षेत्र के इलाके हैं। और बचा कौन सा? हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ थोड़ा सा अलग है इसमें से, कौन सा है दोस्तों? थोड़ा सा अलग है दोस्तों इसमें से। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में लौटते मानसून ऋतु की अवधि क्या है? दोस्तों राजस्थान में लौटते मानसून ऋतु की अवधि क्या है दोस्तों, सबको पता होना चाहिए। कब लौटता है मानसून, आता है उसकी नहीं पूछ रहा दोस्तों, कब लौटता है, कब लौटता है पूछ रहा है दोस्तों, फटाफट से बता दीजिए दोस्तों। तो लौटता कब है दोस्तों? अक्टूबर से दिसंबर में लौटता है। ये लौटता कब है? अक्टूबर से दिसंबर में। और आता कब है? जुलाई से अगस्त के माह के बीच में आ जाता है, यानी कि जून जुलाई अगस्त के बीच में ये आ जाता है और अक्टूबर से दिसंबर के बीच में ये लौट जाता है। तो सही आंसर सी। अगला प्रश्न दोस्तों कि थार का रेगिस्तान स्थित है, थार का रेगिस्तान कहाँ पर स्थित है दोस्तों बताइए दोस्तों, फटाफट से बता दीजिए। ऐसे प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और इनका सौ परसेंट सही जवाब देना, आप आसानी से इसका सही जवाब दे सकते हैं बिना घबराए दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? हमें पता है कि जो थार का जो रेगिस्तान है वो कहाँ पे है? पश्चिम में है। एक तो अपन को ये बात प-, प-, पता चल गई कि जो थार का जो रेगिस्तान है वो दोस्तों पश्चिम इलाके में है। तो पश्चिम कहाँ पे? राजस्थान के पश्चिम में, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम में तो नहीं है दोस्तों। राजस्थान का जो थार का जो रेगिस्तान है दोस्तों, आप सभी को पता होगा जो थार का रेगिस्तान है दक्षिण पश्चिम में ना होकर उत्तर पश्चिम में होगा। तो उत्तर पश्चिम कहाँ पे ढूंढ लो दोस्तों कि राजस्थान के पश्चिम पूर्व नहीं दोस्तों, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। और राजस्थान के पश्चिम में दक्षिण क्षेत्र नहीं दोस्तों, ये सही आंसर आ जाएगा डी कि राजस्थान के पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम, राजस्थान के पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम में अपना जो है थार का मरुस्थल होगा दोस्तों, इधर की साइड में, ठीक है। राजस्थान के पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम ये वाला पूरा इलाका थार के मरुस्थल के अंतर्गत आ जाता है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि जून माह में राज्य के उत्तरी पश्चिमी भाग में न्यून दाब रहने का कारण क्या है? न्यून दाब पूछ रहा है दोस्तों, कम दाब रहने का कारण क्या है जून माह में? अगर कम दाब होगा तो ज़्यादा तूफानें, हवाएं, लू ज़्यादा चलेंगे दोस्तों। अगर दाब कम होगा तो अपने राजस्थान में हवाएं चलना बंद हो जाएगी दोस्तों। और जून माह में ज़्यादा गर्मी पड़ने से न्यून दाब हो, न्यून दाब हो जाता है दोस्तों, कि मतलब हवाएँ हैं वो हल्की हो जाती है और हल्की होकर ही वो अपने फिर चक्रवात सॉरी दोस्तों, चक्रवात क्या लू का रूप ले लेती है दोस्तों। तो जून माह में राज्य के उत्तरी पश्चिम भाग में न्यून दाब होने का प्रमुख कारण क्या है दोस्तों? सबको पता है दोस्तों कि सूर्य के ताप में अधिक हो जाती है और समुद्र तल से दूरी होने के कारण अपने राजस्थान में जून के माह में न्यून दाब होने से अपने खूब लू चलती है दोस्तों, खूब भरमार लू चलती है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि अक्षांश स्थिति के अनुसार राजस्थान को कौन सा जिला उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है? अक्षांशीय स्थिति के अनुसार राजस्थान का कौन सा जिला उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत है? दोस्तों आप सबको पता होगा कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत तो अपना एक ही जिला आता है, वो सवाई माधोपुर कोटा भी नहीं है, चित्तौड़गढ़ कोटा भी नहीं है, डूंगरपुर उदयपुर भी नहीं है। तो सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? बांसवाड़ा जिला अपने उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि राज्य में सूखे की सबसे कम आवृत्ति किस जिले में रही है? यानी कि सूखा सबसे कम राजस्थान के किस जिले में, सूखे की सबसे कम आवृत्ति किस जिले में रही है? तो बताइए दोस्तों, फटाफट से बता दीजिए। इसका सही आंसर तो आप सबको पता होगा कि जयपुर भी नहीं आएगा, जयपुर में भी ठीक ठाक है, झालावाड़ में भी ठीक ठाक, कोटा में, पाली इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि किस जिला युग्म में वर्षा की परिवर्तनशीलता सर्वाधिक रही है? कि मतलब कि मतलब कि कभी आ गई, कभी कभी नहीं आई, कभी थोड़ी, कभी ज़्यादा। तो मतलब कि राजस्थान के कौन से दो जिले हैं इनमें से जिनमें वर्षा की परिवर्तनशीलता सर्वाधिक रही है? तो कौन से हैं दोस्तों? जैसलमेर बाड़मेर है दोस्तों, सबको पता है दोस्तों, जैसलमेर और बाड़मेर। अगला प्रश्न दोस्तों, मरुस्थल में मरुस्थल के कच्चे गोलाकार घर को क्या कहा जाता है? जो मरुस्थल में जो लोग झोपड़ी टाइप के जो कच्चे घर बनाते हैं उनको राजस्थानी भाषा में क्या कहा जाता है दोस्तों? फटाफट से बता दीजिए दोस्तों। तो क्या कहा जाता है? सबको पता है, झूंपा कहा जाता है उनको। क्या कहा जाता है? झूंपा कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहेंगे? समवर्षा कहेंगे दोस्तों, समदाब नहीं, समताप नहीं दोस्तों, समवर्षा कहेंगे। समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा समवर्षा, और समान दाब को मिलाने वाली रेखा समदाब, और समान ताप को मिलाने वाली रेखा समताप रेखा। याद रखना दोस्तों, दोस्तों ये बिल्कुल ही सरल प्रश्न है दोस्तों। अगले अगला प्रश्न दोस्तों कि अलवर, भरतपुर, धौलपुर, जयपुर, करौली, बारा, अजमेर, भीलवाड़ा, टोंक, सवाई माधोपुर, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ आदि किस जलवायु प्रदेश के शामिल हैं? कौन से जिल ये किस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं दोस्तों? फटाफट से बता दीजिए सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों। ये दोस्तों ये सभी के सभी आ जाएंगे अपने उप आर्द्र प्रदेश में। उप आर्द्र प्रदेश के अंतर्गत ये आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ना तो ज़्यादा गर्मी है ना ज़्यादा ठंड है, ये उप आर्द्र जलवायु प्रदेश है। यहाँ पे अच्छी फसल भी होती है और अच्छा ठीक ठाक पानी भी यहाँ पे मिल जाता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं कि वायु के एक नमूने में वास्तविक नमी की मात्रा संतृप्त वायु की मात्रा के तथा निश्चित तापमान पर निहित आर्द्रता का प्रतिशत क्या कहलाता है दोस्तों? ये दोस्तों एक अलग ही साइंस का सा प्रश्न आ गया दोस्तों, किससे राजस्थान की जलवायु के <laughs> से संबंधित है, लेकिन ये थोड़ा सा दिमाग वाला और ट्रिकी क्वेश्चन है कि वायु के एक नमूने में वास्तविक नमी की मात्रा, वास्तविक नमी की मात्रा संतृप्त वायु की मात्रा में तथा निश्चित तापमान पर निहित आर्द्रता का प्रतिशत क्या कहलाता है? ये पूछ रहा था क्या कहलाता है, तो क्या कहलाए दोस्तों? सम इसमें क्या आ जाएगा दोस्तों? सापेक्ष आर्द्रता नहीं आएगा, विशिष्ट आर्द्रता भी नहीं आएगा और वाष्प दाब भी नहीं आएगा, निरपेक्ष आर्द्रता आ जाएगा दोस्तों। निरपेक्ष आर्द्रता इसका सही आंसर आ जाएगा, याद रखना दोस्तों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। उप आर्द्र जलवायु का क्षेत्र कौन सा है? उप आर्द्र जलवायु, अभी हमने बात करके आए थे कि उप आर्द्र जलवायु का जो क्षेत्र है वो कौन सा क्षेत्र के अंतर्गत उप आर्द्र जलवायु आती है। हमें पता है दोस्तों कि लूणी बेसिन नहीं, पूर्वी मैदानी मैदानी भाग नहीं, दक्षिण पूर्वी पथरीला भाग नहीं दोस्तों, ये अरावली पर्वतीय प्रदेश का जो है वो उप आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है अरावली क्षेत्र। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में प्रवेश करने वाली पश्चिमी विभोक्सों उत्पत्ति का क्षेत्र कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? पश्चिमी विभोक्सों से उत्पन्न होने वाला जो जो माउट होती है वो पश्चिमी विभोक्सों से तो उत्पन्न होती है, वो किस किस क्षेत्र से उत्पन्न होती है दोस्तों? फटाफट से बता दीजिए दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? भूमध्य सागर से उठने वाली तूफानों हवाओं से ही अपने माउट आती है दोस्तों, जो रबी की फसल के लिए एक अच्छा वरदान साबित है दोस्तों अपने राजस्थान में। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में सबसे पहले कौन सा मानसून प्रवेश करता है? सबको पता है दोस्तों कि सबसे पहले राजस्थान में कौन सा मानसून प्रवेश करता है, तो अरब अरब सागरीय मानसून सबसे पहले पश्चिम इलाके से प्रवेश करता है दोस्तों। अरब सागरीय मानसून, सॉरी दोस्तों पश्चिम इलाके से नहीं दोस्तों, सबसे पहले अपने दक्षिण से प्रवेश कर, करेगा बांसवाड़ा से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि राजस्थान की जलवायु को ऋतुओं के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? ऋतुओं के आधार पर राजस्थान की जलवायु को कितने भागों में बांटा गया है दोस्तों? सबको पता है दोस्तों, सर्दी गर्मी और बरसात, सर्दी और गर्मी और बरसात। तो सही आंसर तीन। अगला प्रश्न दोस्तों कि न्यूनतम हवाएं किस महीने में चलती हैं, कि मतलब सबसे कम हवाएं हैं जो किस महीने में चलते हैं दोस्तों। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको बताना है कि न्यूनतम जो हवाएं हैं वो सबसे कम किन जिलों में चलती है दोस्तों। कि सबसे कम तो देखिए दोस्तों अगस्त में शुरुआत होती है, सितंबर अक्टूबर में ठीक ठाक चलती है, लेकिन नवंबर में सबसे कम हो जाती है दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों कि C W G C W G जलवायु प्रदेश में कौन सा जिला नहीं आता? नहीं पूछ रहा है दोस्तों कि कौन सा जिला सी डब्ल्यू जी प्रदेश के अंतर्गत नहीं आता, तो कौन सा जिला नहीं आता दोस्तों? कोटा, कोटा, भरतपुर और अलवर, ये एक अच्छे इलाके हैं कि मतलब कि यहाँ पे ठीक ठाक पानी वानी है, अच्छा यहाँ पे जुगाड़ हो जाता है। लेकिन जैसलमेर, जैसलमेर तो दोस्तों पश्चिमी इलाका है, ये ये इलाका जैसलमेर का है, वो सी डब्ल्यू जी में नहीं आता दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान का सर्वाधिक गर्म स्थान कौन सा है? बिल्कुल सरल प्रश्न है दोस्तों, कौन सा है? माउंट आबू तो सबसे ठंडा है दोस्तों, और गुड़ा मलानी इसमें आएगा नहीं, और बचा कौन सा दोस्तों? फलौदी जैसलमेर, सॉरी दोस्तों फलौदी जोधपुर। अगला है दोस्तों कि राजस्थान का सबसे शुष्क स्थान फलौदी किस जिले के अंतर्गत आता है? तो जोधपुर के अंतर्गत आता है दोस्तों।
अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से असत्य कथन कौन सा है? कौन सा है दोस्तों असत्य कथन? तो दोस्तों चलिए फटते हैं फटाफट से। कर्क रेखा राजस्थान के दक्षिण भाग से होकर गुजरती है, बिल्कुल सही है दोस्तों ये तो। और राजस्थान राजस्थान तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री दो मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य से स्थित है। नहीं दोस्तों, तेईस डिग्री तीन मिनट सही है, लेकिन तीस डिग्री बारह मिनट आता तो सही होता, ये अपना गलत आ जाएगा और ये अपना सही आंसर आ जाएगा। और राजस्थान की जलवायु महाद्वीपीय जलवायु के लक्षण पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है। और राजस्थान का राजस्थान का दक्षिण भाग उष्ण कटिबंधीय के अंतर्गत आता है, जबकि अधिकांश भाग उपोष्ण कटिबंधीय के अंतर्गत आता है, ये भी सही है, लेकिन ये गलत है दोस्तों। यहाँ पे अगर तेईस डिग्री तीन मिनट और तीस डिग्री बारह मिनट आता तो सही आंसर हो जाता। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में न्यूनतम ग्रीष्मकालीन तापमान वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम ग्रीष्मकालीन तापमान वाला जिला कौन सा है दोस्तों, कि मतलब कौन सा क्षेत्र न्यूनतम ग्रीष्मकालीन तापमान वाला क्षेत्र है? ये दोस्तों थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है दोस्तों, इसका सही जवाब मुझे पता है, आप आसानी से दे सकते हो। कौन सा आ जाएगा? दक्षिण पश्चिम में आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पर न्यूनतम ग्रीष्मकालीन तापमान वाला जिला ये क्षेत्र है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान के कौन से भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है? टिप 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 टिप, सर्वाधिक वर्षा किस जिले में होती है? सॉरी दोस्तों, किस क्षेत्र के अंतर्गत होती है सर्वाधिक वर्षा? आप सभी को पता होगा दोस्तों कि सर्वाधिक वर्षा कौन से क्षेत्र के अंतर्गत होगी। दक्षिण पूर्वी क्षेत्र के अंतर्गत सर्वाधिक वर्षा होगी। दक्षिण पश्चिम में तो ऐसे ही सूखा पड़ता है, उत्तरी पूर्व में ठीक ठाक हो, हो जाती है, लेकिन उत्तरी पश्चिम में भी इतना नहीं होता। तो दक्षिण पूर्वी में अपने जो अरावली के आसपास के क्षेत्र हैं उनमें अच्छे से वर्षा हो जाती है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में संपूर्ण वर्षा का कितना प्रतिशत मानसूनी वर्षा के से प्राप्त होता है? तो मानसूनी वर्षा से दोस्तों चौवालीस नहीं होता, अस्सी नहीं होता, सत्तर नहीं होता, नब्बे प्रतिशत अपना जो मानसूनी वर्षा से हम अपने जल प्राप्त होता है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि जलवायु के आधार पर राज्य में मुख्यतः तीन ऋतुएं पाई जाती हैं, ग्रीष्म की अवधि कौन सी है? ग्रीष्म ग्रीष्म की अवधि कौन सी है दोस्तों बताइए दोस्तों। जलवायु के आधार पर राज्य में मुख्य तीन ऋतुएं पाई जाती है, ग्रीष्म ग्रीष्म की इनमें से अवधि कौन सी है? कौन सी अवधि है दोस्तों, सबको पता होना चाहिए। ये तो मार्च से मध्य मार्च से और मध्य जून तक इसका सही आंसर आ जाएगा, मार्च से मध्य जून तक। ठीक है दोस्तों, ये ग्रीष्म की अवधि मानी जाती है राजस्थान के अंतर्गत दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राज्य में राज्य में सूर्य सॉरी दोस्तों राज्य में सूर्य ताप की अवधि सर्वाधिक लंबी अवधि किस दिन में होती है? तो किस दिन होती है राज्य में सर्वाधिक जो सीधा है सूर्य वो किस दिन पड़ता है दोस्तों? सबको पता है किस दिन पड़ता है, इक्कीस जून को पड़ता है, इक्कीस जून को। और बांसवाड़ा जिला में सबसे ज़्यादा तापमान पड़ता है इस दिन। ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राज्य में विभिन्न प्राकृतिक विभागों एवं उनकी जलवायु का सम्मिलित कीजिए दोस्तों। सम्मिलित करना है दोस्तों, इसका सम्मिलित कीजिए दोस्तों, फटाफट से कीजिए दोस्तों, फटाफट से कीजिए।
अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान के किस जिले में वर-, वर्षा वार्षिक औसत 100 सेंटीमीटर से अधिक है? राजस्थान के किस जिले में वार्षिक वर्षा का सौ सेंट-, 100 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा होती है, किस जिले के अंतर्गत होती है दोस्तों? फटाफट से बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या आ जाएगा। हम फिर पचासवें प्रश्न पर पहुंच चुके हैं दोस्तों। कोटा नहीं आएगा, सिरोही नहीं आएगा, बारह नहीं आएगा, सही आंसर क्या आ जाएगा? झालावाड़। झालावाड़ में 100 से दोस्तों 100 से 120 सेंटीमीटर वर्षा हो जाती है औसत। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में हवाओं के चलने की दिशा प्राय होती है। राजस्थान में हवाएं किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है दोस्तों? सबको पता होना चाहिए। ये अपने पूर्व से पश्चिम की ओर चलती है दोस्तों, पूर्व से पश्चिम की ओर ये हवाएं चलती है दोस्तों। सही आंसर ए। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान का अधिकांश क्षेत्र किस ताप कटिबंध में आता है? तो उपोष्ण कटिबंध के अंतर्गत आता है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में शीत ऋतु की समय अवधि सामान्यतः रहती है। ये शीत ऋतु यानी कि ठंड की समय अवधि पूछ रहे, समय अवधि पूछ रहा है दोस्तों ठंड की। राजस्थान में ठंड किस समय में ज़्यादातर पड़ती है दोस्तों? हमें पता है अक्टूबर से फरवरी माह के बीच में अधिक ठंड पड़ती है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि शुष्क कृषि राज्य के कितने सेंटीमीटर वर्षा वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में की जाती है? शुष्क कृषि राज्य के कितने सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों के अंतर्गत की जाती है? सबको पता है दोस्तों किस किस कब, तो 60 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले जितने भी इलाके हैं वहाँ पे शुष्क वर्षा शुष्क कृषि की जाती है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, अरावली पर्वत का सर्वाधिक महत्व क्या है दोस्तों? तो अरावली पर्वत का सर्वाधिक महत्व तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों? सबको पता है दोस्तों वो कौन सा है दोस्तों। यह उत्तर पश्चिम में थार के मरुस्थल को दक्षिण पूर्व में आने से आगे बढ़ने से रोकता है। बिल्कुल सही आंसर। अगर अरावली पर्वतमाला नहीं होती दोस्तों तो आज अपने पूरे राजस्थान में, पूरे राजस्थान से लेकर दिल्ली तक का जो इलाका है दोस्तों वो सारा का सारा रेगिस्तान बन गया होता दोस्तों, अगर अरावली नहीं होती तो। अगला प्रश्न दोस्तों, शीतकाल में तापमान कम वायुदाब अधिक होने का कारण क्या है? अब शीतकाल में जो तापमान कम होता है और वायुदाब अधिक होता है, इसका कारण क्या है दोस्तों? इसका मूल कारण क्या है? अपने राजस्थान के संदर्भ में पूछ रहा है दोस्तों, तो इसका मूल कारण क्या होगा? सूर्य का उत्तरायण नहीं दोस्तों, सूर्य का उत्तरायण तब होगा जब वायुदाब में कमी और तापमान में अधिकता। अगला है सूर्य का भूमध्य रेखा पर नहीं दोस्तों, और सूर्य का दक्षिणायन में होना, इसका सही आंसर आ जाएगा। तब तक जब तक सूर्य दक्षिणायन में रहेगा तब तक शीतकाल अपने राजस्थान में बनता रहेगा दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, सर्वाधिक वर्षाएं किस महीने में चलती हैं? सर्वाधिक हवाएं दोस्तों, सर्वाधिक हवाएं हैं वो किस महीने में चलती है दोस्तों? सभी पत, सबको पता है दोस्तों कि जून माह में चलती है। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान में तापांतर वाला जिला कौन सा है? तापांतर वाला जिला कौन सा है? कौन से कौन से जिले में सर्वाधिक तापांतर होता है दोस्तों? ये आ जाएगा कोटा, सॉरी दोस्तों जैसलमेर के जिले में। दिन में तो खूब गर्मी पड़ेगी और रात में बढ़िया सी ठंड पड़ेगी दोस्तों। ये अपने राज, राजस्थान के जैसलमेर का इलाका की बात है दोस्तों।
अगला प्रश्न दोस्तों, सर्वाधिक गर्म जिला कौन सा है? गर्म जिला पूछ रहा है दोस्तों कि सर्वाधिक गर्म जिला कौन सा है, बताओ दोस्तों सर्वाधिक गर्म जिला कौन सा है? गंगानगर नहीं दोस्तों, हनुमानगढ़ भी नहीं, बांसवाड़ा भी नहीं, तो सही आंसर चूरू जिला अपने सर्वाधिक गर्म जिला है दोस्तों। अगला प्रश्न है, भीलवाड़ा, अलवर, अजमेर राज्य के किस प्राकृतिक भूभाग के अंग हैं? किस प्राकृतिक भूभाग के अंग है दोस्तों? सबको पता है ये ना तो पूर्वी मैदान के हैं ना ही दक्षिण पूर्वी पठारी हैं, तो सही आंसर क्या आ जाएगा? अरावली पर्वतीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान के जलवायु प्रदेशों को किस आधार पर विभाजित किया गया है? राजस्थान के जो जलवायु प्रदेश हैं उनको किस आधार पर विभाजित किया गया है? किस आधार पर दोस्तों? तापमान व वर्षा की मात्रा के आधार पर इन जो जलवायु प्रदेश है उनको क्या किया गया है, इनके आधार पर इनको बांटा गया है दोस्तों। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों कि किस जिले में वार्षिक वर्षा के विवरण में विषमता का प्रतिशत सबसे कम है? सबसे कम वार्षिक वर्षा का जो है वो मेल डोल सबसे कम होता है, वो कौन से जिले के अंतर्गत आता है दोस्तों? वो आता है दोस्तों, सबको पता है, सबको पता है दोस्तों, झालावाड़ जिले में। झालावाड़ में वार्षिक वर्षा 100 से 120 सेंटीमीटर हो जाती है दोस्तों आराम से। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में वार्षिक वर्षा का औसत कितना है दोस्तों? वार्षिक वर्षा का जो औसत है दोस्तों वो सत्तावन पॉइंट पाँच एक है दोस्तों, पाँच एक सेंटीमीटर। तो इसमें से सत्तावन कौन सा है? तो सत्तावन से अट्ठावन। ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत कौन से जिले आते हैं दोस्तों? अति आर्द्र पूछ रहा है दोस्तों कि अति आर्द्र जलवायु जो प्रदेश है उसके अंतर्गत कौन से जिले आते हैं? तो अति आर्द्र के अंतर्गत भरतपुर, धौलपुर नहीं, जयपुर, सीकर भी नहीं दोस्तों, बूंदी, सिरोही भी नहीं। सही आंसर झालावाड़ और बांसवाड़ा जिला अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में शीतकालीन वर्षा कारण क्या है? शीतकालीन में जो माउट होती है दोस्तों, सही आंसर क्या आ जाएगा? माउट, माउट होती है दोस्तों वो किस किसके कारण होती है? तो पश्चिमी विक्षोभ से उत्पन्न होने वाले, उठने वाले जो तूफान हवाएं हैं दोस्तों वो अपने शीतकाल में माउट को लाती है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, कोपेन के जलवायु प्रदेश के वर्गीकरण का आधार क्या माना? कोपेन ने क्या माना था दोस्तों? जलवायु, जलवायु को, जलवायु प्रदेश का जो, सॉरी दोस्तों, कि कोपेन ने जलवायु प्रदेश के वर्गीकरण का आधार क्या माना था? तो वनस्पति माना था। क्या? वनस्पति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान के जिलों में कौन सा एक अति आर्द्र पर, पर, जलवायु प्रदेश का भाग है? कौन सा इनमें से एक अति आर्द्र जलवायु प्रदेश का भाग है? कौन सा है दोस्तों? वो है दोस्तों अपना कौन सा है? बारह जिला है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान के कौन से जिलों में अधिकतम वर्षा दिनों की संख्या पाई जाती है? अधिकतम वर्षा दोस्तों अपने कौन से जिलों के अंतर्गत पाई जाएगी? जहां पर झालावाड़ होगा और वहीं पे राजस्थान में वर्षा अधिक होगी। तो झालावाड़ के साथ झालावाड़ सिर्फ एक के अंतर्गत है दोस्तों, तो झालावाड़, कोटा और बारां में सर्वाधिक वर्षा पाई जाती है। अगला प्रश्न दोस्तों कि कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार जैसलमेर और बीकानेर के पश्चिमी भागों में निम्नलिखित किस प्रकार की जलवायु है? पश्चिम भाग की पूछ रहा है दोस्तों। पश्चिम भाग में सबको पता है, पश्चिम भाग में अपने जैसलमेर आता है और बीकानेर आता है। तो पश्चिम भाग में कौन से जलवायु प्रदेश के अंतर्गत रखा गया है? बी एस एच डब्ल्यू नहीं, ए डब्ल्यू नहीं, सी डब्ल्यू जी नहीं, तो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू सही आंसर आ जाएगा।
अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु का दर्शाता है? कौन सा जिला बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु को दर्शाता है? तो कौन सा है दोस्तों? वो ना तो ही डूंगरपुर है, ना बीकानेर है, ना गंगानगर है। झालोर जो जिला है वो बी एस एच डब्ल्यू के अंतर्गत आता है दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, बीकानेर शहर किस प्रकार की जलवायु प्रदेश का प्रतिनिधि शहर है? जो बीकानेर जो शहर है दोस्तों वो अपने पश्चिम इलाके का शहर है, तो पश्चिम में आप सबको पता है पश्चिम में कौन सा आ जाएगा? बी एस एच डब्ल्यू प्रदेश आ जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि कोपेन वर्गीकरण के हिसाब से राजस्थान का सर्वाधिक क्षेत्र किस प्रकार के जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है? कोपेन के अनु, अनुसार पूछ रहा है कि सर्वाधिक जो क्षेत्र है वो राजस्थान का किस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है, जो कोपेन ने जो बनाया था उसके अंतर्गत। तो हमें पता है कि पश्चिम में सर्वाधिक है, तो पश्चिम जो इलाका है उसमें सर्वाधिक है, तो प, जो पश्चिम का जो क्या आ जाएगा, पश्चिम में क्या आ जाएगा दोस्तों? सबको पता है, सबको पता है सी डब्ल्यू जी आएगा नहीं, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू आएगा नहीं, ए डब्ल्यू भी नहीं आएगा, तो बी एस एच डब्ल्यू आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर के किस प्रकार की जलवायु मिलती है? गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर की पूछ रहा है दोस्तों। ये पश्चिम की वापस पूछ लिया दोस्तों, पश्चिम का इलाका पूछ लिया, तो सही आंसर क्या आ जाएगा? आप सबको पता है पश्चिम में कौन सा आ जाएगा, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में उष्ण मरुस्थलीय जलवायु के लिए कोपेन ने किस कूट का प्रयोग किया? दोस्तों कोपेन का जो ज़्यादातर पश्चिम का इलाका ज़्यादातर पूछा जाता है, तो कोपेन ने जो पश्चिम का इलाका है उसके लिए क्या लिया यूज में, तो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। अगला प्रश्न दोस्तों कि कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में, जिलों समूह में ए डब्ल्यू ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है? किन जिलों में पाई जाती है दोस्तों ए डब्ल्यू प्रकार की जो जलवायु है वो किस जिले में पाई जाती है दोस्तों? हमें सबको पता है दोस्तों, हमें सबको पता है ये तो कि, ये तो किस क्षेत्र की है, दक्षिणी क्षेत्र की है। तो डूंगरपुर, उदयपुर, राजसमंद दक्षिण में आते नहीं है दोस्तों, भीलवाड़ा, टोंक, जयपुर नहीं आते, सवाई माधोपुर, धौलपुर, झालावाड़ भी नहीं आते। सही आंसर डूंगरपुर और बांसवाड़ा और झालावाड़ ये इसके अंतर्गत आते हैं। ए डब्ल्यू ए डब्ल्यू यानी कि पश्चिम का जो इलाका, सॉरी दोस्तों दक्षिण का जो इलाका है वो इसके अंतर्गत आ जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में मावठ की वर्षा निम्नलिखित में से कौन सी फसल को लाभान्वित करती है? गोल्डन ड्रॉप्स दोस्तों गेहूं को लाभान्वित करती है दोस्तों। सर्दी में तो गेहूं तो होते हैं तो गेहूं आ जाएगा। रबी की फसल को लाभान्वित करती है, चाहे वो गेहूं हो चाहे और कुछ भी हो, जो हम रबी की फसल में बोते हैं उन सभी को ये क्या करती है दोस्तों, लाभान्वित करती है। राजस्थान के मरुस्थल में अति उच्च दैनिक वार्षिक तापांतर हेतु उत्तरा उत्तरदायी सर्वप्रमुख कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? वार्षिक तापांतर का प्रमुख कारण कौन सा है दोस्तों, ये पूछना चाहता है अपना एग्जामिनर। तो सही आंसर क्या आ जाएगा? शुष्क ऋतु में अति न्यूनता नहीं, मानसूनी ऋतु में उच्च आर्द्रता नहीं दोस्तों, वर्षा भर उच्च शुष्कता दशाएं इसके अंतर्गत आ जाएंगी दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, सी डब्ल्यू जी प्रदेश के अंतर्गत आने वाला राजस्थान का भूभाग कौन सा है? सी डब्ल्यू जी पूछ रहा है दोस्तों। C W G, C W G कहाँ पे आ जाएगा दोस्तों? पूर्व क्षेत्र पर, पूर्व यानी कि सो दक्षिण पूर्व वाला क्षेत्र आ जाएगा इसमें, दक्षिण पूर्व वाला क्षेत्र आ जाएगा। तो दक्षिण पूर्वी वाला क्षेत्र कौन कौन सा आ जाएगा? क्या अरावली पर्वतीय उत्तरी पश्चिम? नहीं दोस्तों। अरावली पश्चिम नहीं दोस्तों। इस राजस्थान कोई नहीं दोस्तों। इस सही आंसर आ जाएगा, ये आ जाएगा कि अरावली पर्वत के दक्षिण पूर्वी भाग एवं पूर्वी भाग, इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान, राजस्थान को दो भागों में बांटने वाली समवर्षा रेखा, समान वर्षा रेखा कौन सी है? सबको पता है दोस्तों, एक एक बच्चा बच्चा जानता है दोस्तों, पचास सेंटीमीटर आपके तो रट गया होगा ये। अगला प्रश्न दोस्तों कि बांसवाड़ा शहर, बांसवाड़ा जो शहर है वो किस प्रकार के जलवायु प्रदेश का प्रतिनिधि शहर है? बांसवाड़ा, बांसवाड़ा दक्षिण के अंतर्गत आता है, तो दक्षिण में कौन सा आ जाएगा दोस्तों? सबको पता होना चाहिए, एक एक बच्चे को पता होना चाहिए, तो, तो सही आंसर ए डब्ल्यू आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला उप आर्द्र जलवायु, उप आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत नहीं आता? नहीं पूछ रहा है दोस्तों, उप आर्द्र जलवायु के प्रदेश में नहीं आता। कौन सा जिला नहीं आता दोस्तों? सबको पता होना चाहिए कौन सा जिला नहीं आता। टोंक आता है, बिल्कुल आता है दोस्तों, भीलवाड़ा भी आता है, कोटा भी आता है, लेकिन जोधपुर जिला जो उप आर्द्र जलवायु में नहीं आता दोस्तों, ये पश्चिमी जो क्षेत्र है उसके अंतर्गत आता है, शुष्क क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में संभावित वाष्पोत्सर्जन की सर्वाधिक दर किस जिले में पाई जाती है? तो किस जिले में पाई जाएगी वाष्पोत्सर्जन की सर्वाधिक दर? तो जहाँ पे तापमान ज़्यादा होगा दोस्तों वहीं तो पाई जाएगी ज़्यादा। तो ज़्यादा कहाँ पे पाई जाएगी? ज़्यादातर लोग झालावाड़ करके आते हैं, लेकिन ये गलत है दोस्तों। सही आंसर इसका क्या आ जाएगा? सही आंसर वाष्पोत्सर्जन की पूछे तो जैसलमेर करना है, क्या जाएगा? जैसलमेर। अगला प्रश्न दोस्तों कि बबूला क्या है? कितना सरल प्रश्न दोस्तों, बबूला क्या है? एक प्रकार की वर्षा नहीं दोस्तों, वर्षा कहाँ पे है? वर्षा तो है ही नहीं, वर्षा तो दूर दूर तक भी नहीं है बबूला में। एक प्रकार की वनस्पति नहीं दोस्तों, दक्षिण प्रकार रिवाज नहीं दोस्तों, एक प्रकार की आंधी है ये, तो आंधी है, धूल भरी आंधी है। राजस्थान कौन से कटिबंध में स्थित है? तो उपोष्ण कटिबंध में स्थित है दोस्तों, आंख बंद करके सही जवाब दोगे। अगला प्रश्न दोस्तों कि सूर्य के उत्तरायण होने पर क्या होगा? क्या होगा? तापमान में वृद्धि होगी और वायुदाब में कमी होगी। तापमान में वृद्धि होगी और वायुदाब में कमी होगी, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों कि राज्य में वार्षिक मात्रा घटती है, राज्य में जो वर्षा की मात्रा है वो किधर से किधर जाने पर घटती है दोस्तों? किधर से किधर जाने पर घटेगी दोस्तों? वो घटेगी दोस्तों कि दक्षिण पूर्व से, दक्षिण पूर्व से, दक्षिण पूर्व से अगर हम, दक्षिण पूर्व से अगर हम इस तरह से इधर की तरफ जाएंगे, इस तरह से इधर की तरफ जाएंगे तो घटेगी दोस्तों, यानी कि दक्षिण पूर्व से उत्तरी पश्चिम की ओर जाएंगे तो घटेगी। अगला प्रश्न दोस्तों, कोपेन के अनुसार, कोपेन के द्वारा प्रस्तुत जलवायु वर्गीकरण के अनुसार कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है दोस्तों? फटाफट से बताइए दोस्तों, फटाफट से, टाइम भी बहुत ज़्यादा हो चुका है दोस्तों, आपका मैं ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करना चाहता दोस्तों, थोड़ी सी देर की और बात है और हमारा 87 नंबर का प्रश्न आ चुका है आपके सामने, सुमेलित नहीं है, फटाफट से बताइए इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है दोस्तों। हमें पता है ए डब्ल्यू, ए डब्ल्यू अपना क्या आता है? ए डब्ल्यू में दक्षिण क्षेत्र आता है, तो बिल्कुल सही है दोस्तों। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में अपना कौन सा आता है? पश्चिमी क्षेत्र आता है, ये भी बिल्कुल सही है। सी डब्ल्यू जी में चित्तौड़गढ़, कोटा, सवाई माधोपुर आता है, ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों। लेकिन बी एस एच डब्ल्यू में दौसा, करौली, बारां नहीं आएगा दोस्तों, ये अपना गलत आ जाएगा दोस्तों।
अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाला आधारभूत तत्व है? कौन सा है दोस्तों, कौन सा है दोस्तों, कौन सा है राजस्थान में, कौन सा है? तो तापमान में तो कमी है ही नहीं राजस्थान में दोस्तों कि बहुत ज़्यादा उच्च तापमान होता है, तो तापमान ही एक जलवायु को प्रभावित करने वाला आधारभूत तत्व है। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में सर्दी की वर्षा कहलाती है। दोस्तों ये थोड़ी सी लैंग्वेज बदल चुकी है, लेकिन मुझे पता है आप इसका आंसर आंख बंद करके दोगे दोस्तों कि मावठ इसका सही आंसर आ जाएगा। गुरुदेव मावठ, मावठ इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र राजस्थान में बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु को कोपेन वर्गीकरण के अनुसार दर्शाता है? तो बी एस एच डब्ल्यू किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है दोस्तों, फटाफट से बता दीजिए। आप सबको पता होगा कि जो अपना बी एस एच डब्ल्यू है वो किसके अंतर्गत आ गया, वो अपने अरावली के पश्चिमी क्षेत्र के अंतर्गत आ, आ जाएगा दोस्तों, पश्चिमी क्षेत्र के अंतर्गत आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में पश्चिमी विक्षोभ चक्रवातों से क्या, दोस्तों मावट का इतने प्रश्न आते हैं, इतने प्रश्न आते हैं जिसकी कोई हद नहीं है दोस्तों, यहाँ पे मावट कर देना। अगला प्रश्न दोस्तों कि कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेश के अंतर्गत राजस्थान में कौन सा सम्मिलित नहीं है, कौन सा सम्मिलित नहीं है दोस्तों, फटाफट से बताओ दोस्तों, फटाफट से आपको ही बताना इसका सही जवाब कौन सा सम्मिलित नहीं है। ए डब्ल्यू राजस्थान में दक्षिण, बिल्कुल हमने बताया कि ए डब्ल्यू अपने दक्षिण में आएगा, बिल्कुल सही है। C W G, S C W G Rajasthan का उत्तरी भाग नहीं आता दोस्तों, सी डब्ल्यू जी नहीं आता, ये गलत आ जाएगा, ये गलत आ जाएगा। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू बिल्कुल, बी एस एच डब्ल्यू बिल्कुल सही। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान के उष्ण शुष्क जलवायु प्रदेश हेतु कोपेन ने कौन से जलवायु प्रतीकों का समूह तैयार किया? तो यहाँ पे पूछ रहा है उष्ण और शुष्क, उष्ण शुष्क जलवायु प्रदेश, उष्ण शुष्क पूछ रहा है दोस्तों, सबको पता होना चाहिए उष्ण शुष्क में कौन सा आ जाएगा। क्या बी डब्ल्यू एच एस, ये तो है ही नहीं दोस्तों, बी एस एच नहीं दोस्तों, ये भी नहीं है, ये आ जाएगा बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। अगला प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में वर्षा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर उत्तरदायी नहीं है, नहीं है पूछ रहा है दोस्तों कि, कि कौन सा इसमें उत्तराधिकारी नहीं है कि वर्षा में इसका कोई रोल नहीं है। राजस्थान में जो वर्षा होती है उसका इसमें से कोई रोल नहीं है दोस्तों, रोल नहीं है। मानसून की अरब सागर शाखा बिल्कुल रोल है इसका, तो फिल्म में मेन रोल यही निभाता है। मानसून की बंगाली खाड़ी की शाखा बिल्कुल ये भी रोल है। पश्चिमी बॉक्सों से बिल्कुल, तो बचा कौन सा, लौटता हुआ मानसून, ये तो रोल है नहीं दोस्तों, ये रोल है ही नहीं, लौटता हुआ जाएगा तो वर्षा थोड़ी ना आएगी, ये तो जा रही है वर्षा। अगला प्रश्न दोस्तों, राजस्थान में किस ऋतु में सर्वाधिक धूल भरी आंधियाँ चलती है? किस ऋतु में चलेगी दोस्तों? सबको पता है धूल भरी आंधियाँ गर्मी में चलेगी। गर्मी में कौन सी, गर्मी में कौन सी दोस्तों, कौन सी आ जाएगी? अरे बच्चा बच्चा जानता है, बच्चा बच्चा, बसंत अरे नहीं, शीत नहीं, वर्षा नहीं दोस्तों, ग्रीष्म ऋतु, ग्रीष्म यानी कि गर्मी, हाई गर्मी, गर्मी इसका सही आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि वर्षा ऋतु में मानसून हवाओं की दिशा होती है। वर्षा ऋतु में जो मानसूनी हवाएं चलती है उसकी दिशा किधर से किधर होती है? फटाफट से बताओ दोस्तों, फटाफट से, टाइम बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं है। उत्तर पूर्व दक्षिण नहीं दोस्तों, उत्तर दक्षिण नहीं, उत्तर द-, नहीं दोस्तों, दक्षिण पूर्व से दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व।
अगला प्रश्न दोस्तों, वर्षा को जलवायु प्रदेश के वर्गीकरण का आधार माना है। वर्षा को जलवायु प्रदेश के वर्गीकरण का आधार किसने माना है? किसने माना है वर्षा को? वनस्पति दोस्तों, वनस्पति तो कोपेन ने माना है दोस्तों, ये तो आएगा नहीं, वे तो आएगा नहीं, कोपेन तो आएगा नहीं। तो बताओ दोस्तों कौन सा आ जाएगा? कैडरट तो यू ये भी नहीं आएगा, ट्रीवार्थ भी नहीं आएगा, थोनवेट आएगा, जिसने वर्षा को जलवायु प्रदेश के आधार पर बांटा है राजस्थान को, थोनवेट जी आएगा। तो अगला प्रश्न दोस्तों को बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू से अभिप्राय क्या है? क्या अभिप्राय है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू? क्या है ये? क्या है ये बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू है क्या? बताओ दोस्तों क्या है? तो ये है दोस्तों उष्ण शुष्क उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। अगला है राजस्थान में जून माह में न्यूनतम वायुदाब किस जिले में संभावित है, वह कौन सा है? कौन सा है? सबको पता है, राजसमंद होगा नहीं, बारह बूंदी नहीं, जैसलमेर सही आंसर। अगला प्रश्न दोस्तों कि सामान्यतः राजस्थान को कितने जलवायु क्षेत्रों में विभक्त किया गया है? बिल्कुल सरल प्रश्न दोस्तों, बिल्कुल सरल प्रश्न है। कौन सा आ जाएगा? आठ सात छः पाँच नहीं आएगा दोस्तों, पाँच सही आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे अपने जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आने वाले जितने भी सॉरी जितने भी जो प्रश्न है दोस्तों, सौ प्रश्न हमने हमारे पूरे कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी भी आपकी तैयारी में थोड़ी सी भी धार दी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर दिए दोस्तों। हमारी उद्देश्य यही है, आपको इन जितने भी जो वीडियो हम बनाते हैं उसका उद्देश्य एक यही है कि आपकी तैयारी में ज़्यादा से ज़्यादा धार देने की वो करे, क्या करें, क्या करें, अरे आवश्यकता है आपको धार देने की, तो आप हमारी टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करो और इस पीडीएफ को डाउनलोड करके इसका बार बार रिवीजन करो दोस्तों। ये आपकी तैयारी में बहुत तगड़ी धार देने वाले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जय राजस्थान। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर देना और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत भूलना दोस्तों। आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं दोस्तों। बाहर धूप पड़ रही है, बाहर धूप पड़ रही है, लेकिन अंदर में बैठा बैठा पसीने में प... चलो दोस्तों क्या बताऊँ आपको, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जय राजस्थान।